जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप makar rashi वालों के लिए एक नया एपिसोड लेकर के आया हूँ, एक नया कार्यक्रम लेकर के आया हूँ। <clears throat> और ये कार्यक्रम है दैत्य गुरु शुक्र के राशि परिवर्तन के संदर्भ में। मित्रों, दैत्य गुरु शुक्र का राशि परिवर्तन इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इस बार उनके साथ मंगल और बुध की युति बन रही है। अतः ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। वीडियो में आप सभी लोग बने रहिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो चलिए मित्रों, शुरुआत हम करते हैं। मित्रों, शुक्र शुक्र के विषय में तो कुछ कहने की आवश्यकता ही नहीं है। भोग विलासिता, सुगंध, प्रेम प्रेम, लव और जीवन का जो गृहस्थ का सुख होता है, स्त्री सुख हो या या पुरुष का सुख हो, ये सब जो है कि शुक्र से प्रेजेंट होता है। अगर शुक्र आपकी कुंडली में अच्छा है तो आपको जीवन में हर अच्छे साधन प्राप्त होंगे, सुख सुविधा के साधन प्राप्त होंगे। आप अगर स्त्री हैं तो आपको पुरुष का सुख मिलेगा और अगर आप पुरुष हैं तो आपको स्त्री का सुख मिलेगा। शुक्र अगर खराब हो तो फिर आपके चेहरे पर लाइट भी नहीं रहती है, चेहरे की लाइट भी बहुत डाउन रहती है, चेहरे पर कोई आकर्षण नहीं रहता। आपने देखा होगा धनी लोगों को, धनी लोग कितने अट्रैक्टिव लगते हैं, उनके अंदर शुक्र की आभा काम करती है, शुक्र की आभा के कारण से वो अट्रैक्टिव लगते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पर समीकरण क्या है मित्रों। आज रात्रि यानी कि 18 जनवरी की 18 जनवरी 2024 की रात्रि को शुक्र, दैत्य गुरु शुक्र अपनी राशि को छोड़ करके धनु राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां पर कि वो 12 फरवरी 2024 तक रहने वाले हैं। अब यहाँ पर जो है कि शुक्र के प्रवेश से मंगल और बुध दोनों के साथ इनकी युति भी बन रही है और संयोग की बात यह है कि मंगल और बुध के साथ बनने वाली जो इनकी जो युति है वो भी कल्याणकारी ही होती है, वो भी मंगलकारी ही होती है। तो आइए जानते हैं कि आप makar rashi वालों पर इसका क्या क्या प्रभाव पड़ रहा है।
तो चलिए शुरू करते हैं। आपकी राशि से बारहवें भाव में शुक्र प्रवेश ये कर रहे हैं। तो मित्रों, ये बहुत ही शुभ होगा, बहुत ही बढ़िया होगा। आपको नए नए फ्रेंड्स मिलेंगे, इनकम भी बढ़ेगी और खर्च भी बढ़ेगा। दोनों पर आपको कंट्रोल करना होगा, इनकम और खर्च पर। भोग विलास के साधन मिलेंगे आपको। धन संपत्ति में आपको, आपके वृद्धि होगी, धन संपत्ति में वृद्धि होती चली जाएगी, आपके पुरुषार्थ में वृद्धि होती चली जाएगी। अगर संभल कर व्यवहार करेंगे तो हर जगह आपको मान सम्मान मिलेगा। किसी का अपमान न करें, सबका सम्मान करें, खास तौर पर स्त्रियों का तो विशेष रूप से सम्मान करें। लाभ में वृद्धि होगी, आपके प्रॉफिट में वृद्धि होगी, आपका गेन होगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी, हर कार्य में सफलता आपको प्राप्त होती चली जाएगी, आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा। मित्रों का भी आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। मित्रों, मित्र जो हैं वो सबसे बड़ी चीज़ होते हैं। अगर मित्रों का ही सहयोग मिलना शुरू हो जाए तो फिर क्या पूछना। दाम्पत्य जीवन का भी सुख आपको मिलेगा, साथ ही साथ लव रिलेशनशिप आपका सुधरता चला जाएगा और लव रिलेशनशिप आपका वैवाहिक जीवन में भी तब्दील हो सकता है। स्टूडेंट्स शिक्षा में काफ़ी अच्छा खासा ग्रोथ करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए यह गोचर बहुत ही बहुत ही बहुत बढ़िया है। हाँ, जिन्हें गीत संगीत में रुचि है उन्हें कोई अवार्ड मिल सकता है, उन्हें कोई अवार्ड इत्यादि दे करके सम्मानित किया जा सकता है। शत्रुओं से आपको राहत मिलेगी। तो मिला जुला करके ये जो गोचर है मित्रों, ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छा है। आप इस गोचर का लाभ लें। उपाय के रूप में आपको क्या, आपको क्या करना है, बहुत से लोग प्रश्न पूछते हैं कि गुरुजी कुंडली में शुक्र को अच्छा करने के लिए क्या करें। तो देखिए मित्रों, शुक्र जिनके अच्छे हों वो अच्छे, जिनके खराब हों उनके लिए भी, दोनों के लिए मैं उपाय बता देता हूँ। शुक्र को अच्छा करने का सबसे अच्छा माध्यम है माँ लक्ष्मी की आराधना। अब माँ लक्ष्मी की आराधना के लिए माता लक्ष्मी की जो फोटो होनी चाहिए आपके पास, माता लक्ष्मी की फोटो को धूप दीप करके आपको कनक धारा स्तोत्र और श्री सूक्त इन दोनों का पाठ करना है। याद रखिए, कनक धारा स्तोत्र और श्री सूक्त इन दोनों का आपको पाठ करना है और प्रतिदिन आपको पाठ करना है। और अगर आप जल्दी रिजल्ट अगर आप चाहते हैं तो रोजाना तीन पाठ करना है, रोजाना तीन पाठ करना है।
कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि बहुत ही तेज़ी से आपका जीवन का समीकरण बदलना शुरू हो जाता है और आपके पास धन चल करके आने लगता है और धीरे धीरे और मैं, मैंने तो कुछ ऐसे साधकों को देखा है जो प्रतिदिन सोलह पाठ किया करते थे और वे धन्ना सेठ बन धीरे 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 मतलब बन गए। धन्ना सेठ। तो ये इतना चमत्कारी है और आपका इससे शुक्र भी अच्छा होगा, शुक्र भी आपका जो है कि बलवान होगा। तो कनक धारा स्तोत्र और श्री सूक्त, इन दोनों का पाठ करना आपके लिए अत्यंत ही कल्याणकारी है। आप इसका पाठ कीजिए, आपका शुक्र बढ़िया होगा। अगर कुंडली में शुक्र खराब भी होगा तो अच्छा होगा। और उसके बाद आ, हाँ अब अगर कुंडली के अनुसार शुक्र खराब है तो सेंट परफ्यूम से दूरी बना के रखिए। तब तक जब तक कि आपका शुक्र बढ़िया नहीं हो जाता आ, ये माता लक्ष्मी की आराधना से ना तब तक आपको सेंट परफ्यूम से दूरी बना करके रखना है। और यही थोड़ा सा लोग मतलब गलती कर लेते हैं। शुक्र अगर ख़राब हो और आप सेंट सेंट परफ्यूम का यूज़ करेंगे तो उसकी खराबी और ज़्यादा बढ़ेगी। हाँ शुक्र अच्छे हैं और सेंट परफ्यूम आप आप लगा रहे हैं तो, तो बहुत अच्छी बात है बहुत ही बढ़िया बात है वो तो और भी ज़्यादा आपको लाभ करेगा। ठीक है मित्रों तो आज तक के लिए मैं बस इतना ही मित्रों जो ज्ञान आपको दिया है वो आपको काफ़ी काम आ, बहुत काफ़ी काम में आएगा आप उसका यूज़ कीजिए। जिस जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो मित्रों चलता हूँ। जय शिव शंकर।